रानो चिड़िया और उसका बेटा कुकू तथा चील। एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में रानो नामक एक chidiya रहती थी। रानो बहुत ही नेक और दयालु माँ थी। उसका बेटा कुकू भी उसके साथ हमेशा ही खुश और मस्ती करता रहता था। रानो अपने बेटे को सिखाती थी कि जीवन में कैसे संघर्ष किया जाता है और हर समस्या का सामना कैसे किया जाता है। एक दिन कुकू ने अपनी माँ से पूछा, माँ, हम चील से क्यों नहीं डरते? रानो ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, बेटा, हमें डरने की कोई जरूरत नहीं है। हम तो उसे अपनी साहसी और सामर्थ्य से हरा सकते हैं। एक दिन गांव के आसपास एक बड़ा स्टैन नामक चील बसा था। स्टैन बड़ा और भयंकर चील था जो गांव के छोटे-छोटे पशुओं को बचाने के लिए आता था। लेकिन स्टैन के आने से सभी पशुओं को डर लगता था। एक दिन कुकू और रानो जंगल में उड़ रहे थे। तभी स्टैन ने उन्हें देखा और उनका पीछा करने लगा। कुकू को स्टैन का डर था, लेकिन रानो ने कहा, बेटा, अब हमें डरने की कोई जरूरत नहीं है। हम उसे अपने सामर्थ्य से हरा सकते हैं। रानो ने कुकू को सिखाया कि जीवन में किसी भी समस्या का सामना करने के लिए हमें साहस और समर्थता की आवश्यकता होती है। कुकू ने मां की बात मानी और उसके साथ मिलकर स्टैन के सामने खड़ा हो गया। स्टैन ने उनको देखते ही उनका पीछा छोड़ दिया। इसके बाद से स्टैन का डर खत्म हो गया और वह गांव के पशुओं के लिए किसी भी कठिनाई का सामना करने के लिए तैयार हो गया। इसका संदेश यह है कि हमें कभी भी अपने डरों का सामना करना पड़ता है, लेकिन हमें उनसे डर के साथ सामना करना चाहिए। अगर हम अपने साहस और समर्थता का इस्तेमाल करते हैं तो हम हर मुश्किल का सामना कर सकते हैं।
तुनी चिड़िया, उसकी बेटी पिंकी और चील मौसी। एक सुनहरे सवेरे एक छोटे से गांव में तुनी नामक एक chidiya अपनी प्यारी बेटी पिंकी के साथ अपने घर में बैठी हुई थी। तुनी बहुत ही नेक और दयालु माँ थी, जो हमेशा अपनी बेटी के साथ प्यार और स्नेह से रहती थी। पिंकी भी बहुत ही खुशमिजाज और चंचल थी, जो हमेशा अपनी माँ के साथ मस्ती करती रहती थी। एक दिन तुनी और पिंकी ने अपने आसपास की सुंदरता का आनंद लेने का निर्णय किया। वे जंगल के किनारे की ओर निकल पड़ी। वहां उन्हें चील मौसी मौसी मिली, जो भी उनकी मित्र थीं। मौसी चील एक बहुत ही बुद्धिमान और मित्रभावना स्वभाव की महिला थी। वह तुनी और पिंकी को देखकर खुश हुई और उन्हें अपने साथ खेलने का निमंत्रण दिया। तुनी और पिंकी ने मौसी के साथ मस्ती करते हुए जंगल की सैर की।
वे अनेक सुंदर स्थलों पर गए और अपने दिल की बातें की। मौसी ने उन्हें जंगल की कई रोचक और उपयोगी बातें सिखाईं। बात करते करते वे एक ऊंचे पेड़ के पास पहुंचे। वहां एक बड़ा चील उनकी ओर उड़ रहा था। पिंकी को देखकर चील मौसी की आंखों में हैरानी का आभास था। वह तुनी से बोली, माँ, यह चील हमें क्यों देख रही है? तुनी ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, बेटा, यह है हमारी चील मौसी, जो हमेशा हमें और हमारे ऊपर नजर रखती है। वह हमारी सुरक्षा के लिए है। मौसी ने उन्हें बताया कि चीलें हमेशा अपने क्षेत्र की सुरक्षा में लगी रहती हैं और वे अपने क्षेत्र से प्रतिबंधित करती हैं। तुनी, पिंकी और मौसी ने चील को उनकी सुरक्षा के लिए धन्यवाद दिया और जंगल की ओर अपनी यात्रा जारी रखी। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें हमेशा अपने साथी और साथियों के साथ दोस्ती और संबंधों को महत्व देना चाहिए। हमें हमेशा अपने परिवार और मित्रों के साथ प्यार और सहयोग करना चाहिए। जब हम साथ मिलकर काम करते हैं तो हम सभी मुश्किलों को आसानी से पार कर सकते हैं।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.